इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं, अगर आपके पास TP-Link का कोई भी Wifi Router है और वो Dual Band का है, 2.5 गीगाहर्ट्ज़ और एक 5G बैंड का राउटर है, यानी कि आपके Wifi Router में दो बैंड है, आपको वाईफाई के दो नाम नज़र आते हैं जब आप अपने फ़ोन में वाईफाई में देखते हैं। तो आप दोनों को एक साथ मर्ज कैसे कर सकते हैं? अगर आप मर्ज करना चाहते हैं तो मर्ज कैसे करें, ये आपको बताऊंगा। और मर्ज करने का फ़ायदा क्या है कि आपको बार-बार एक से दूसरे डिवाइस को, वाईफाई को कनेक्ट करने के लिए बार-बार डिस्कनेक्ट नहीं करना होगा, बार-बार डिस्कनेक्ट और कनेक्ट नहीं करना होगा। खुद से आपका फ़ोन देखेगा जिस भी वाईफाई बैंड में फास्ट इंटरनेट आ रहा है, अच्छी स्पीड आ रही है, खुद ब खुद वो स्विच कर लेगा आपका फ़ोन खुद ही। तो ये बहुत ही कमाल की चीज़ है, आप इसे ट्राई करें। कैसे करें यहाँ पर मैं आपको बताता हूँ। सबसे पहले आप प्ले स्टोर में आ जाएं और TP-Link की ये ऐप है, आप इसे इंस्टॉल कर लें। इंस्टॉल करने के बाद ओपन कर लें। अब यहाँ पर आपको बोल रहा है आप TP-Link की जो आपने आईडी अगर बनाई है तो लॉगिन करें। अगर आपने आईडी नहीं बनाई है तो आप यहाँ पर बहुत ही आसानी से आईडी क्रिएट कर सकते हैं। बट मैंने आईडी बना रखी है तो यहाँ पर मैं अपनी आईडी डाल देता हूँ। तो मैंने आईडी यहाँ पर डाल दी है। अब यहाँ पर लॉगिन कर लेते हैं। तो यहाँ पर ये लॉगिन हो चुका है। अब लॉगिन होने के बाद आपको यहाँ पर ये बात हमेशा ध्यान रखनी है कि आप वाईफाई अपना कनेक्ट रखें अपने फ़ोन में। पहले से ही, शुरू से ही आपको वाईफाई कनेक्ट होना चाहिए, ठीक है, आपके फ़ोन में। और इसके बाद यहाँ पर जो भी आपके राउटर का नाम है यहाँ लिख कर आ जाएगा, तो इस पर क्लिक करते हैं और यहाँ पर ये लोडिंग लेगा, ठीक है, तो लोड होने दें। अब जो भी आपका राउटर का एडमिन पेज का पासवर्ड है, अगर आपको नहीं पता है तो आपके वाईफाई के पीछे आपका एडमिन पासवर्ड होगा, एक बारकोड में लिखा हुआ होगा, बारकोड के नीचे, तो वहाँ से देख के आप अपना एडमिन पासवर्ड डाल दें। मैं भी डाल देता हूँ। तो पासवर्ड मैंने इंटर कर दिया है। अब यहाँ पर लॉगिन कर लेते हैं। तो यहाँ पर लॉगिन हो गया है और मेरे वाईफाई में दो बैंड है, Dual Band का वाईफाई है, तो दोनों बैंड यहाँ पर दिख रहे हैं। यह है 2.4 गीगाहर्ट्ज़ का या यानी 5 जो भी, और यहाँ पर है ये 5G बैंड। तो हमें दोनों को एक करना है, तो कैसे करें? तो दोनों पे, दोनों में से किसी पर भी क्लिक करें, जैसे इस पे क्लिक करता हूँ मैं, और आपको यहाँ पर स्मार्ट कनेक्ट दिखाई देगा। तो बस आपको इसे ऑन कर लेना है। इससे होगा क्या कि आपकी जो वाईफाई की एसएसआईडी होगी वो एक हो जाएगी और पासवर्ड पासवर्ड भी वही रहेगा, आप चाहे तो चेंज कर सकते हैं। दोनों एक ही में हो जाएंगे और वाईफाई का नाम एक ही हो जाएगा और बस आपको यहाँ पर सेव कर लेना है। ओके, ये पासवर्ड आपको Screenshot ले लेना है या फिर कॉपी कर लेना है। इसके बाद आप सेम पासवर्ड से वाईफाई कनेक्ट कर पाएंगे और आपका वाईफाई खुद ही अपने आप स्विच कर पाएगा नेटवर्क को। तो यहाँ पर देखिए ये हो गया है। अब यहाँ से आप कॉपी कर लें पासवर्ड और यहाँ पर आप वाईफाई कनेक्ट कर सकते हैं। अगर पासवर्ड आपने चेंज नहीं करा होगा तो वाईफाई ऑटोमेटिक कनेक्ट हो जाएगा, आपको वापस से कनेक्ट करने की ज़रूरत नहीं है।